इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
WOW Skin Science Combo Pack of Brightening Vitamin C Foaming Face Wash 150 ml Refill Pack के साथ 200 मी ली बिल्ट इन फेस ब्रश के साथ एक त्वचा को पुनर्जीवित करने वाला फेस वॉश है, जो मृत त्वचा की परतों को धीरे से हटाकर और अतिरिक्त सीबम को रोककर सुस्त त्वचा को ताज़ा करने में मदद करता है। फेस वॉश त्वचा को गहराई से साफ करता है और रोमछिद्रों को साफ करने में मदद करता है। एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन से भरपूर वॉश उम्र के धब्बों और यहाँ तक कि पैची रंगत को भी हल्का करने में मदद करता है। ये सुस्त और थकी हुई त्वचा को ताज़ा करने में मदद करता है। इसकी तीखी, खट्टे सुगंध आपकी इंद्रियों को पुनर्जीवित कर देती है। इसमें सक्रिय विटामिन सी, संतरे और नींबू के आवश्यक तेल, मुलेठी और शहतूत के अर्क शामिल हैं, जो आपकी त्वचा की बनावट और उपस्थिति को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। विटामिन सी सुस्ती, उम्र के धब्बे और झुर्रियों के लिए जिम्मेदार त्वचा को नुकसान पहुंचाने वाले मुक्त कणों को बेअसर करने में मदद करता है। नींबू और संतरे के आवश्यक तेल रंगत को निखारने और त्वचा की चमक बहाल करने में मदद करते हैं। मुलेठी और शहतूत का अर्क काले धब्बों को कम करने और त्वचा की रंगत को एक समान करने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, नर्म सिलिकॉन ब्रिसल्स वाला बिल्ट इन फेस ब्रश त्वचा को धीरे से एक्सफोलिएट करने और इसे पूरी तरह से साफ करने में मदद करता है और आपकी त्वचा में चमक और कोमलता जोड़ता है। दो, इसमें विटामिन सी होता है जो त्वचा को सूरज की क्षति से बचाने में मदद करता है और त्वचा के उपचार को भी बढ़ावा देता है। तीन, ये काले धब्बों को कम करने में सहायता करता है, त्वचा का रंग एक समान करता है और चिकनी और चमकदार त्वचा प्रदान करता है। चार, ये त्वचा की गहराई से सफाई करने और मृत त्वचा कोशिकाओं को बाहर निकालने के लिए फायदेमंद है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।